आज हमें करने वाले हूं पुरानी साडी की लेस का बहुत ही अच्छा सा इस्तमार तो एक दम छोटे छोटे जो बचे हुए टुकडे होते हैं लेस के उसका भी आप यहां पर यूज कर सकते हैं मैंने वैसी लेस का ही यूज कर रहा है यह मेरे पास बहुत सारी अलग-अलग लेकिन उसमें से मैंने कुछ छोटे-चोटे टुकडे निकाल लिये हैं इसे अलग कर लिया है और इसी कम है इस्तमाल करूंगी अगर आपके पास भी ऐसे छोटे-चोटे टुकडे पड़े हैं तो आपको लेने हैं अब मैंने एक पुरानी पैंट लिया है उसमें से एक पी ऐसके बाद उससे बढ़ा इस तरीके से और फिर चोटे टुकड़े तो उसे रास्ट में रखना है तो झाय करने के बाद आपको एक के ऊद्शेनों और एक रहाम से लेतनी हैं तो तरीके से यहां पर इफसके लिए 11 by 10 inch का वह आपको जो मेन फाब्रिक है उससे दूनों साइड थोड़ा थोड़ा सा कम यानि के आधा आधा इंच जितना ही मैंने कम लिया है और फिर इस तरीके से हम इसे डबल फोल्ड करके यहाँ दूनों साइड साइड से लाइगे अब इसे इसके बीच में आटेच करना है तो उसके लिए आपको पहले इसका सेंटर निकाल लेवा दूसरा कपड़ा है उसका सेंटर निकाल लेजिए और जो आप मार्किंग करे वो ऊपर की साइड रखन यहां पर और फिर मैंने इस तरीक से फोल्ड कर लिया है यहां पर मैंने 11 इंच मिजर्मेंट लिया है आप कम जादा कर सकते हैं अपने हिसाब से अब देखें जो में पीस हमने रेडी किया था उसके दूनों साइड टूटो इंच पर मार्क करेंगे हम और यहां पर हम इस दबाते हुए हम इसके उपर सिलाइ कर लेंगे और हेंडल को आपको बाहर की तरफ रखना है थिए जप हम फोल्ड कर गया और रहोंगे यहां पर भी सिलाइक है जिप को ऑपन करके यहां पर मैं प्रेस्टिच कर लूँगी तो यह इस तरीक से हमारे जप पैटेश हो चुक लिए के तारीके से इस साइड करने के बाद हमें सेम तरीके से सेकंड पर भी कर लेना है अब यहां पर कुछ भी एक्स्टरा है तो मुसे कर सीधा कर लेंगे और फिर àsटी क timeline करती है कहीं पर पर हम इस करती ईक चेय शांने और इसे इस तारीके से हम यहां पर रखेनगे हैं और उपर कर लेंगे तो दोनों साइट पर इस तरीके से मैंने ऐड़ी सायट को लिए इसी तरीके से मैंने आठाज कर लिया है इसके थ्रैड ब़ी बाहर नहीं आते हैं आप देख ev и तो आप देख सकते हैं कितना प्यारा सा ये हमारा बैक बनकर रेड़ी हो चुका है, वो भी लेस के छोटे छोटे बेकार टुकुडू से, तो आप भी इसे ज़रूर ट्राइ करना, क्योंकि ये एक तम वेस्ट मटीरेल है, आप भी इस तरीके का प्यारा सा बैक बना सकते हैं, आप अगर ट्राइ करें तो मुझे कोमेंट करके ज़रूर बताना और वीडियो आपको अच्छा लगा है यूस्फुल लगा है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चनल पर नए आएं तो सब्सक्राइब करना मत बूलना में ते ऐसे ही और यूसफूल वीडियो के साथ तब तक के लिए जय भारत